आज हम यूपिटेट सीटेट के कुछ क्वेस्चन साल्व करेंगे आईए पहला क्वेस्चन साल्व करते हैं यह यूपिटेट 2011 में पूछा है चार अंकों वाली ब्रिहत्तम तथा नियुंतम संख्याओं का योगफ़ ब्रिहत्तम का मतलब सबसे बड़ी संख्याओं तो चार अंकों की बड़ी संख्याओं क्या हो जाएगा नो जार नो सो निन्यानुबे नो जार नो सो निन्यानुबे जब ऐसा करें चार अंकों की वाली ब्रिहत्तम सबसे बड़ी संख्याओं तो चार नो लिख देंगे तीन नो का मतलब नो सो निन्यान तो चार अंकों की सबसे छोटी संख्याओं आप जानते हैं सा चार अंकों की सबसे छोटी संख्याओं एक के आगे तीन जीरू लिख देगे यही चार अंकों की क्या हो जाएगी छोटी संख्या हो जाएगी करा कि इनका योगफल इनका योगफल बताना आया कि क्या होगा तो चार अंकों की सबसे छोटी संख्या चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या इनका योग पल कर दिये, तो 9-9-9, और यो क्या हो जाएगा, 10-0959, तो आप्षन नम्मर C क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा, आए दूसरा question देखते हैं, यह अभी यूपी टेट 2011 में पूछा, यूपी टेट 2011 में यह question आया हुआ है, शुरू में तापक्रम 18 डिग्री सेंटिग्रेट बढ़ता है फिर 23 डिग्री सेंटिग्रेट घटता है यदि प्रारंभिक तापक्रम 27 डिग्री सेंटिग्रेट हो तो अंतिम तापक्रम क्या होगा तो आपको देखिए यहाँ पर दे दिया है प्रारम्भिट तापक्रम, तो आपका प्रारम्भिट तापक्रम क्या है? प्रारंबिक तापकरम आपको दे दिया है प्रारंबिक तापकरम क्या दिया है 27 डिग्री सेंटिग्रेट और कर आए कि according to the question शुरू में तापकरम 18 डिग्री सेंटिग्रेट बढ़ता है तो 27 degree centigrade के बाद 18 degree centigrade बढ़ता है तो इसमें उतना क्या करेंगे जोड देंगे फिर कर रहा है कि 30 degree centigrade घर ता है तो इसमें से 23 क्या करेंगे घटा देंगे तो आप देखिए 27 और 18 27, 33, 45 हो जाएगा 45 degree centigrade में से 30 degree centigrade घटा देज़े तक 5 में 3 जादू, 4 में 2 जादू 22 degree centigrade हो जाएगा तो आप देख रहा है कि आप्षन नम्मर ये आपका correct हो जाएगा 22 degree centigrade तीसरा question आप देखे मान निकालिए या ये उपीटेट 2011 में पूछा है माइनस 2 इन्टू माइनस 3 माइनस 4 इन्टू माइनस 5 इन्टू माइनस 6 आप जानते हैं धन में धन का गुड़ा होगा तो धन होगा धन में रिड का गुड़ा होगा तो रिड होगा रिड में रिड का गुड़ा होगा तो धन होगा इसी के माध्यम से आप गुड़ा करके देख लीजिएगा कि इसमें कौन सा एंसर सही है चौधा क्वेश्चन है आठ किलोग्राम तीन सो पचास ग्राम से तीन किलोग्राम एक सो अठातर ग्राम को घटाईए यह अभी क्वेश्चन यूपीटेट 2011 में पूछा है इसमें चार आपसन दिये हुए हैं इसको साल्व करके कमेंट बाक्स में बताईएगा कि इसका एंसर कितना आता है